Hello everyone, I hope you all are very well. I am MAYANK AGRAWAL. आज हम इस वीडियो में कंप्लीट the Hindu editorials का एनालिसिस करेंगे, साथ ही जो इम्पोर्टेंट आर्टिकल्स हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। सो, आज देख लेते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स जो हैं वो हमें डिस्कस करने हैं। सबसे पहला बीक एट द टॉप, ये जो आर्टिकल है वो Bihar के पॉलिटिक्स के बारे में है। सो, थोड़ा हम डिस्कस इसीलिए कर सकते हैं because अब इलेक्शन का रिजल्ट आ चुका है। दैट ये वाला जो आर्टिकल है वो यूएसए के जो इलेक्शन है उसमें डिफरेंट डिफरेंट जो, अ, उनके प्रेसिडेंट रहे हैं उनके टाइम पीरियड के बारे में डिस्कस किया गया है, तो वो अपने लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। Then ये वाला जो आर्टिकल है वो एमपी में जो बाय इलेक्शन हुए हैं उससे रिलेटेड ये पूरा आर्टिकल है। Then ये जो आर्टिकल है इसमें बात की जा रही है कि जो इलेक्शन में फोरकास्ट होते हैं, एग्जिट पोल, ओपिनियन पोल और ये जो जितने भी पोल होते हैं वो सारे के सारे उनमें क्या प्रॉब्लम है उसके बारे में बात की जा रही है। Then नेक्स्ट ये रिपब्लिक टीवी के बारे में आर्टिकल है। Then ये Bihar की पॉलिटिक्स के बारे में आर्टिकल है। सिर्फ यहाँ पे जो आर्टिकल आज हमें अच्छे से डिस्कस करना है वो है ये कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है, जो फाइज़र, अ, जो कंपनी है वैक्सीन की वो लेके आ रही है, उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आज का कैरिकेचर डिस्कस कर लेते हैं। इस कैरिकेचर में you can clearly see that जो, अ, नीतीश कुमार हैं उनके अगेंस्ट जो है एलजेपी ने अपने पूरी जितनी भी सीट्स थी वहाँ पे अपने कैंडिडेट्स जो हैं वो, अ, प्लॉट किए थे। तो जो नीतीश कुमार की जो वोट्स हैं वो वोट्स एलजेपी ने जो है चिराग पासवान की जो पार्टी है उन्होंने कट की, जिससे कि यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि वो सीएम तो हैं बट, अ, उनकी जो स्ट्रेंथ है वो कम हो गई है because he has won the less seat. तो ये इसमें बात की जा रही है। अब यहाँ पे सबसे पहला जो आर्टिकल है उसको एक बार डिस्कस कर लेते हैं। जो नीतीश कुमार है वो पूरी तरह से इस बार उन्होंने इलेक्शन तो फाइट किया बट वो पूरी तरह से, अ, बीजेपी की दया के पात्र रहे। मतलब बीजेपी इस समय स्ट्रांग है वहाँ पे, और जो, अ, नीतीश कुमार की जो पार्टी है जो पहले वहाँ पे, अ, जो है वो एक बड़ी पार्टी थी, वो अब एक स्मॉल पार्टी बन गई है, एक स्मॉल, अ, अलायंस उसके साथ बन गया है। और साथ ही साथ जो एनडीए है उसने उसको विक्ट्री तो मिली ही है, साथ में जो जेडीयू है वो थोड़ा, अ, नीचे हो गई है और बीजेपी एक बड़ी पार्टी उभर के सामने आई है। साथ ही साथ जो ये एचएएम है, हिंदुस्तान आवामी मोर्चा एंड वीआईपी, ये जो है इनको चार-चार सीट्स जो हैं मिली हैं। इसके बेसिस पे, अ, बहुत ही मतलब वहाँ पे टाइट रोप वॉक चल रहा था, उसके बेसिस पे जो, अ, इलेक्शन हुआ, अ, फिर जब रिज़ल्ट आया तब नेक टू नेक दोनों जो अलायंसेज हैं एनडीए एंड जो महागठबंधन है उनके बीच नेक टू नेक फाइट जो है वो चल रही थी। और फिर जो नीतीश कुमार हैं वो फोर्थ स्टेट टर्म के लिए चीफ मिनिस्टर बनने वाले हैं और this time at a mercy of BJP, मतलब बीजेपी पूरी तरह से उसके लिए जिम्मेदार है कि नीतीश कुमार जो हैं वो फिर से सीएम बनने वाले हैं। अब Bihar पॉलिटिक्स जो है वो उन्होंने अपनी जो प्रॉमिस है वो किया था कि वो सोशल जस्टिस लेके आएँगे, कि जो समाज में जो सोसाइटी में जो पुअर हैं, डाउन ट्रोडन पीपल हैं, जो गरीब हैं, उनको वापस से ऊपर लेके आएँगे, साथ में गुड गवर्नेंस भी वो प्रोवाइड करेंगे। और फिर इसकी वजह से फिर जब इलेक्शन में वो डिमिनिश्ड हो गए, उनका जो जो कद था वो थोड़ा छोटा हो गया, ये इस आर्टिकल में बात की जा रही है। नेक्स्ट जो है ये आर्टिकल जो है एमपी के जो बाय इलेक्शन है उसके बारे में तो बात करता ही है, उसका थोड़ा सा पॉलिटिकल ओरिएंटेशन है, बट इसके साथ साथ जो है डिफेक्शन को लेके जो anti defection लॉ है उसके बारे में कुछ जो है सजेशन और कुछ पॉइंट्स जो है अपन को दिए हुए हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जो मध्य प्रदेश में अभी बाय इलेक्शन हुए उसमें जैसे असेंबली इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी को बढ़त मिली, वैसे ही मध्य प्रदेश के जो इलेक्शन थे वहाँ पे भी हुआ। अब यहाँ पे जो इनकम्बेंट्स थे, मतलब जो शिवराज सिंह चौहान थे, उनको जो है वापस से लोगों ने उनकी जो पार्टी है उसको वापस से लोगों ने पसंद कर लिया। अब जो बाय इलेक्शन है वो क्यों होते हैं? Because कोई पर्सन है वो डिसीज़ जो मतलब है अगर वो एक्सपायर हो जाता है, अगर वो उसमें कोई इनकैपेसिटी होती है तो उसके केस में बाय इलेक्शन होते हैं। और उसकी वजह से अगर वो अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं तो उस रीज़न में, उस पर्टिकुलर रीज़न में जो है वो बाय इलेक्शन होते हैं। अब यहाँ पे जब ये बाय इलेक्शन हुए तो इसमें बीजेपी जो है वो 28 सीट्स में से जो है मेजॉरिटी ऑफ सीट्स जो हैं वो बीजेपी ने जीती हैं। अब यहाँ पे ये अपने लिए इम्पोर्टेंट नहीं है, अपने लिए इम्पोर्टेंट है कि डिफेक्शन है वो एक significant number of MLA elected on one ticket, मतलब बहुत सारे जो एमएलए हैं वो एक टिकट पे इलेक्ट होके आए थे और जब उनको अपना जो भी पॉलिटिकल गेन है या जो भी उनका गेन चाहिए होगा उनको, तो वो गेन नहीं मिला और फिर वो उसकी वजह से जो है उन्होंने अपनी पार्टी छोड़ दी और गवर्नमेंट को ओवरटर्न कर दिया। ये एक तरह से गवर्नेंस का बैड एडवर्टाइजमेंट है इंडिया में, जो है ऐसा नहीं किया जाना चाहिए। अगर लोगों ने किसी एक पर्टिकुलर पर्सन को मैंडेट अपना दिया है तो उसको उस मैंडेट को जो है उसका सम्मान करना चाहिए और पाँच साल जो है उसी पार्टी में वर्क करना चाहिए। आइडियोलॉजिकल डिफरेंस अगर है तो उस व्यक्ति को थोड़ा पहले ही अपनी जो पार्टी है उसको चेंज कर लेना चाहिए इलेक्शन से पहले, because इस कंडीशन में जो है वो एक्सचेकर जो राजकोष है गवर्नमेंट का, उस पर पूरा भार पड़ता है इलेक्शन का और प्रोसेस फिर से करनी पड़ती है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब पहले तो ये जो इवेंट है, जो पार्टी में डिफेक्शन का जो इवेंट है, पार्टी को छोड़ने का जो इवेंट है इलेक्शन होने के बाद, ये स्मॉल स्टेट्स जैसे कि गोवा, मणिपुर, इन इन स्टेट्स में देखने को मिलता था। बट ये अभी जो लार्ज स्टेट्स हैं जैसे कि कर्नाटका, मध्य प्रदेश, इन स्टेट्स में भी देखने मिला। तो ऐसे बहुत सारे प्लेसेस हैं जहाँ पे ये चेंज हुआ, जैसे कर्नाटका में है, वहाँ पे कुमारस्वामी को चीफ मिनिस्टर बना दिया गया था कांग्रेस एंड उन दोनों को सपोर्ट दे के, फिर उसके बाद वहाँ पे जो गवर्नमेंट है वापस से बीजेपी की आ गई। तो ये एक फैक्ट है कि वोटर जो है इसको एक मोरल इशू मानते हैं कि नहीं, डिफेक्शन एक मोरल इशू है वोटर्स के लिए कि नहीं, वोटर्स कुछ ऐसा क्वेश्चन अपने जो जिसको वो इलेक्ट कर रहे हैं उससे क्वेश्चन उठाते हैं कि नहीं कि आप ज़्यादा टाइम तक, जितना टाइम आपको दिया गया है उस टाइम तक आप जनता की सेवा करेंगे। अब दूसरी चीज़ ये भी है कि वोटर्स जो अपनी प्रेफरेंस जो है वो सेम रखते हैं, उसी पर्सन को पार्टी बदलने के बाद चुन लेते हैं, because voters को ये लगता है कि उस कंडीशन में इंस्टेबिलिटी बढ़ेगी उनके उस जगह पे, उस कंडीशन पे, तो इसलिए वो वापस से उसी पर्सन को जो है वो चुन लेते हैं। ये बात इस आर्टिकल में की जा रही है। अब यहाँ पे ये myth of myth and reality of election forecast, यहाँ पे बहुत सारे जो एग्जिट पोल हैं, ओपिनियन पोल हैं, इलेक्शन के डेट के नज़दीक आते रहते हैं और फिर जो ओपिनियन पोल हैं और ये जो एग्जिट पोल हैं वो अपनी अपना फोरकास्ट देते हैं कि किस पार्टी को कितनी सीट्स मिलेंगी। और यहाँ पे एक हास्यास्पद बात भी दी हुई है कि लास्ट जो इलेक्शन हुआ था Bihar का, उसमें आरजेडी प्लस को मिनिमम एंड मैक्सिमम जो है सीट्स दी हुई थी कि मिनिमम रेंज है 71 से 81 और मैक्सिमम है one eighty, one sixty nine to one ninety one. तो ये तो ऑब्वियस सी बात है, सभी को पता होगा कि मिनिमम इतनी हो सकती है, मैक्सिमम इतनी हो सकती है, तो इतना बड़ा प्रोजेक्शन देने की क्या ज़रूरत है। अगर दे रहे हैं तो कोई प्रिसाइज ऐसा प्रोजेक्शन देना चाहिए। और दूसरी चीज़, जो ये इलेक्शन में अपना ओपिनियन पोल रखते हैं, ओपिनियन देते हैं, वो अपनी जो है मेथोलो-, मेथडोलॉजी, मतलब किस मेथड से उन्होंने ये निकाला है, उनका सैंपल साइज़ क्या था, कितने लोगों से उन्होंने इलेक्शन के बाद बात की, कितने लोगों के क्या व्यूज़ रहे, ये सारा जो है वो पब्लिक में नहीं रखते हैं डायरेक्टली। हो सकता है कि उनके जो ओपिनियन पोल हैं वो पूरी तरह से जो है बियास्ड हैं, किसी एक सिंगल पार्टी की तरफ है। जैसे कि 2000, अ, यहाँ पे बात की जा रही है Bihar के जो पहले इलेक्शन थे उसमें एनडीए को पूरी तरह से जो है वो, अ, बढ़त दी गई थी एग्जिट, अ, ओपिनियन पोल में, एग्जिट पोल में, बट जब बाद में इलेक्शन का रिजल्ट आया तो बीजेपी जो है, एनडीए जो है वो इले-, अपनी जो गवर्नमेंट नहीं बना पाई। अब ऐसा ही इस बार देखने मिला कि जो ओप-, एग्जिट पोल है उसमें जो आरजेडी है और कांग्रेस का जो अलायंस है, महागठबंधन है, उसको ज़्यादा सीट्स दी गई, लेकिन जब बाद में रिजल्ट आया तो वो अपोजिट आया। तो ये एक तरह से इनके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क हो सकता है। अब नेक्स्ट ये जो आर्टिकल है इसको और इस, इस आर्टिकल को डिस्कस नहीं करेंगे because वो पूरी तरह से पॉलिटिकल ओरिएंटेशन के ऊपर बात कर रहा है। A time for cautious optimism. अब यहाँ पे बात की जा रही है जो फाइज़र कंपनी है उनकी जो वैक्सीन है उसका जो फेज़ थ्री ट्रायल है उसका एनालिसिस आने वाला है और उस एनालिसिस से एक ऑप्टिमिज्म लोगों के अंदर आ सकता है, एक पॉजिटिव थिंकिंग आ सकती है कि आने वाले टाइम में जो है वैक्सीन जो है वो उपलब्ध करा दी जाएगी। अब यहाँ पे जो ये वैक्सीन है वो एक M R N A vaccine है जिसको स्टोर करने के लिए अप्रॉक्सीमेटली माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस से नीचे जो है वो कोल्ड स्टोरेज होनी चाहिए, जो सबसे बड़ी कंडीशन है जो इंडिया में उपलब्ध नहीं है। अब इस, इस वैक्सीन के बारे में बात की जा रही है कि ये जो वैक्सीन है इसका जो फेज वन ट्रायल है उसका रिज़ल्ट अगस्त में अनाउंस किया गया था और इससे पता चला कि इस वैक्सीन ने जो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज़ हैं, मतलब जिस पर्सन को ये वैक्सीन एडमिनिस्टर की गई उस पर्सन की बॉडी में जब जो है वो एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस हुई और साथ में जो टी सेल हैं वो उनका एडप्टेड इम्यून सिस्टम का बहुत ही बड़ा कंपोनेंट था। मतलब एक पर्सन है उसको अगर ये वैक्सीन एडमिनिस्टर की गई है तो उसकी बॉडी में इम्यून सिस्टम जो है वो इम्यून रिस्पॉन्स जो है वो डेवलप होने लगा। अब न्यूट्रलाइजिंग जो एंटीबॉडीज़ हैं यंगर एडल्ट्स जो 18 से 55 ईयर्स हैं उनमें 3.8 टाइम ज़्यादा थी इन कंपे इन कंपैरिजन विथ जिनको प्लाज्मा थेरेपी प्रोवाइड की गई थी या जो ओल्डर एडल्ट थे 1.6 टाइम मोर थी जो ओल्डर एडल्ट से उनसे। कहने का मतलब ये है कि ये जो वैक्सीन है वो एक जो है ऐसी आशा है कि ये वैक्सीन अच्छा काम करेगी, because इसके जो रिज़ल्ट हैं वो इस तरह से शो कर रहे हैं कि जो प्लाज्मा थेरेपी है उससे भी अच्छे रिज़ल्ट शो कर रहे हैं और जो बुज़ुर्ग लोग होते हैं 65 से 85 ईयर्स उनमें भी अच्छा रिज़ल्ट शो कर रहा है। अब यहाँ पे ये जो वैक्सीन है उसको 43,000 लोगों के ऊपर टेस्ट किया गया था और उसमें से 90% जो है इसकी इफ़ेक्टिवनेस नज़र आई। और इसमें जो ट्रायल पार्टिसिपेंट्स हैं, जब भी वैक्सीन का ट्रायल होता है तो उसको दो ग्रुप में बांट दिया जाता है। एक, एक ग्रुप को जो है वो क्लियर वैक्सीन दी जाती है, एक ग्रुप को जो है वो प्लेसेबो दिया जाता है। प्लेसेबो मतलब जैसे वैक्सीन का एक लिक्विड होता है वो सिरिंज में भरा जाता है, वैसे ही प्लेसेबो भी एक लिक्विड होता है जो सिरिंज में भरा जाता है। बट जितने भी ट्रायल के पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनको ये नहीं पता होता है, या जो डॉक्टर हैं उनको भी ये नहीं पता होता है कि कौन सा जो है प्लेसेबो है या कौन सा वैक्सीन है, जिससे कि रिज़ल्ट को चेक किया जा सकता है कि वैक्सीन की एफिकेसी कितनी है। जैसे कि अगर कोई चीज़ है, मैं इसको एक फ़िगर के तौर पे आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे लेट सपोज़ कोई एक इंडेक्स है जो हंड्रेड है, अब यहाँ पे उसमें वैक्सीन अगर एडमिनिस्टर की गई तो लेट से अगर वो इंडेक्स 110 हो जाता है, लेट सपोज़ अपन एंटीबॉडी की ही बात कर लेते हैं, लेट से 10 इंक्रीज़ हो जाता है तो वो माना जाएगा कि 110 है, मतलब 10% इंक्रीज़ हो रहा है। अब अगर लेट सपोज़ ये जो 100 है वो नॉर्मल प्लेसिबो एक पर्सन को एडमिनिस्टर किया गया और देखा गया कि उसकी, उसकी बॉडी में जो है अपने आप इम्यून रिस्पॉन्स डेवलप होने लगा और उसकी बॉडी में जो है 5% एंटीबॉडीज़ बढ़ गई, तो इस केस में ये 105 बढ़ रहा है। इसका मतलब ये हुआ कि ये तो 5% जो है वो अपने आप बढ़ रहा है ना, विदाउट वैक्सीन के एडमिनिस्ट्रेशन के। तो वैक्सीन ने काम सिर्फ कितना किया है, सिर्फ 5% काम किया है 105 से 1010 तक पहुंचाने में। तो ये काम होता है प्लेसिबो का, जिससे कि वैक्सीन की जो बिल्कुल रियलिटी है या किसी भी मेडिसिन की रियलिटी है वो पता चल जाती है। अब यहाँ पे जो एफिकेसी है वैक्सीन की, जो एवेल्यूएट की जाती है सेकेंड डोज के सेवन डेज़ के बाद। अब पहला जो डोज है वो दिया जाता है उसके 28 डेज़ के बाद सेकेंड डोज जो है दिया जाता है और फिर सेवन डेज़ के बाद उसका जो है वो एफिकेसी पता चलती है। अब जो ट्रायल पार्टिसिपेंट्स हैं उसमें से 164 इनके जो ट्रायल पार्टिसिपेंट्स हैं उनको जो है वो इन्फेक्टेड हो गए, लेकिन अभी ये पता नहीं है कि उनको प्लेसिबो एडमिनिस्टर किया गया था या फिर वैक्सीन एडमिनिस्टर की गई थी। तो कंपनी जो है वो एक्सपेक्ट कर रही है कि नेक्स्ट मंथ तक उनका जो ट्रायल है <coughs> सॉरी वो जो कंप्लीट हो जाएगा और वो फॉलो हर एक इंडिविजुअल का जो फॉलोअप है वो आने वाले टू मंथ में कर लेंगे। और फिर जो यूएसए का फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन है वो उसका वैक्सीन को अप्रूवल प्रोवाइड कर सकता है। और 90 परसेंट अगर वैक्सीन में इफेक्टिवनेस है तो वो एक अच्छी बात है, because scientist जो हैं वो इतना एक्सपेक्ट नहीं करते हैं कि इतना ज़्यादा इफेक्टिवनेस किसी वैक्सीन में होगी। तो ये बात इस आर्टिकल में की जा रही है। आज यहाँ पे जो आर्टिकल्स हैं वो थोड़े से कम हैं, तो इसलिए आज हम इंडियन एक्सप्रेस के बारे में भी थोड़ा बात कर रहे हैं। उसमें भी कुछ आर्टिकल हैं जिनको डिस्कस करेंगे। जो सबसे पहला आर्टिकल है ये कल भी हमने डिस्कस किया था। ये आर्टिकल बात कर रहा है फाइनेंस कमीशन के बारे में। तो जो फाइनेंस कमीशन होता है उसको डिफाइन किया गया है अंडर आर्टिकल 280। फाइनेंस कमीशन जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होती है। फाइनेंस कमीशन का काम होता है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू है, ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू जो सेंट्रल गवर्नमेंट को आ, जो है corporation tax, income tax, excise duty और security transaction tax, custom duty, ये जो सारे टैक्स हैं इनसे सेंट्रल गवर्नमेंट को जो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू मिलता है उस ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू में से सेंट्रल गवर्नमेंट को कितना मनी स्टेट्स को नीचे पहुंचाना है, जिसको कि जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो स्टेट्स को वर्टिकल डेवोल्यूशन में कितना मनी दे रही है और साथ ही साथ फिर हर एक स्टेट्स को हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन में कितना मनी मिलने वाला है, तो ये डिसीज़न जो है वो फाइनेंस कमीशन का होता है। फिर इसके बाद जो फाइनेंस कमीशन है वो अपनी रिपोर्ट प्रिपेयर करता है और फिर वो रिपोर्ट प्रेसिडेंट के पास जाती है और प्रेसिडेंट उसको पार्लियामेंट में रखता है और फिर गवर्नमेंट उस रिपोर्ट की एक क्लोज़र रिपोर्ट फाइल करती है। तब पता चलता है गवर्नमेंट ने फाइनेंस कमीशन की कितनी बातों को इम्प्लीमेंट किया। अब यहाँ पे जो फोर्टीन फाइनेंस कमीशन है जिसके चेयरमैन जो हैं वो why we Reddy थे। तो उस टाइम पे जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पहले सेंट्रल गवर्नमेंट सिर्फ अपने ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू का 32 परसेंट जो मनी है वो ही स्टेट्स के साथ शेयर करती थी। लेकिन जो फोर्टीन फाइनेंस कमीशन के चेयरमैन थे why we Reddy, उन्होंने उस वर्टिकल डिवोल्यूशन ऑफ टैक्स को, जैसे लेट सपोज सेंट्रल गवर्नमेंट का जो ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू है वो ट्वेंटी फोर लाख करोड़ रुपीज़ है, तो उसमें से सेंट्रल गवर्नमेंट पहले जो है थर्टीन फाइनेंस कमीशन के टाइम पे थर्टी टू परसेंट जो मनी है वो स्टेट्स को ट्रांसफ़र करती थी, लेकिन अब जो मनी है फोर्टीन फाइनेंस कमीशन ने उसको बढ़ा के फोर्टी टू परसेंट कर दिया था, जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने मान लिया। बट यहाँ पे एक कंडीशन ये है कि कंडीशन ये है कि जो रेवेन्यू है स्टेट्स को जो अपना शेयर मिल रहा है वो शेयर अब पहले से कम होता जा रहा है, because central government जो भी टैक्स कलेक्ट करती है उस टैक्स के ऊपर जो है वो सरचार्ज और सेस भी इम्प्लीमेंट कर देती है। तो टैक्स तो सेंट्रल गवर्नमेंट को कॉन्स्टिट्यूशनली स्टेट्स के साथ शेयर करना है, बट सेस और जो सरचार्ज है, जो अधिभार और उपकर है, वो सेंट्रल गवर्नमेंट को स्टेट्स के साथ शेयर करने की कोई भी कॉन्स्टिट्यूशनल बाइंडिंग नहीं है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स के साथ सरचार्ज और सेस जो है वो बढ़ाती जा रही है, जिससे कि सेंट्रल गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू है वो बढ़ता जा रहा है, बट स्टेट्स के साथ जो मनी शेयर करना है सेंट्रल गवर्नमेंट को, उसका कंपोनेंट कम होता जा रहा है, जिससे कि स्टेट्स को मिलने वाला शेयर धीरे-धीरे कम होता जा रहा है। तो ये कंडीशन यहाँ पे, अ, रखी हुई है। और दूसरी चीज़ यहाँ पे, अ, टू कुछ डिकेट्स में ऐसा भी पता चला है कि जो सेंटर है, सेंट्रल गवर्नमेंट अपना जो भी स्पेंडिंग कर रही है वो स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट में ज़्यादा कर रही है और जो यूनियन लिस्ट है उसमें कम कर रही है। और सेंट्रल गवर्नमेंट को बहुत सारी चीज़ों के लिए जो है वो मनी एक्सपेंड करना होता है, जैसे कि डिफेंस पर्पसेस के लिए, सिक्योरिटी एक्सपेंडिचर के लिए, और उसके बाद जो सब्सिडीज़ है, फार्म सब्सिडी है, और जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पे, गैस पे सब्सिडी है, उसमें, अ, फर्टिलाइज़र्स पे सब्सिडी है, ये सब्सिडी, अ, सेंट्रल गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, जिससे कि उसको ज़्यादा रेवेन्यू की ज़रूरत होती है इन कंपैरिजन विद स्टेट्स। और साथ में सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जो भी सेस आता है जीएसटी कंपनसेशन से, उस सेस से सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट्स को, अ, जीएसटी कंपनसेशन प्रोवाइड करती है, because GST जो इम्प्लीमेंट हुआ था वो इसी केस से इम्प्लीमेंट किया गया था कि सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट्स को होने वाले रेवेन्यू लॉस को पूरा करेगी। अब यहाँ पे जो फाइनेंस कमीशन है उसका काम है कि वो ये जो इशू है वर्टिकल डेवोल्यूशन और हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन ऑफ टैक्स तो देखता ही है, साथ में वो फिजिकल कंसोलिडेशन, मतलब इंडिया में जो मनी है वो, गवर्नमेंट को कितना जो टैक्स का मनी है वो स्टेट्स के साथ शेयर करना चाहिए, हर एक स्टेट्स को कितना मनी जो है वो मिलना चाहिए। साथ ही साथ जो फाइनेंस कमीशन है उसका काम है कि वो परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव देती है स्टेट्स को in line with centre priorities. जैसे अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्रायोरिटी रखी है कि अगर स्टेट्स जो हैं वो अपनी स्कीम्स में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र को एक कंपोनेंट बनाती हैं सब्सिडीज़ प्रोवाइड करने के लिए, सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए, अगर डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र को एक टूल के तरह यूज़ करती हैं तो उनको जो है वो इंसेंटिव थोड़ा ज़्यादा दिया जाएगा। अब यहाँ पे बात आ रही है कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट्स गवर्नमेंट के बीच में अभी जो है वो एक तरह से रस्साकसी चल रही है जीएसटी को लेके, जीएसटी कंपनसेशन को लेके। तो गवर्नमेंट को जो अपनी ये रिपोर्ट है, जो फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट है, उसको जल्दी से जो है विदाउट डिले उसको जो भी उसमें बातें की जा रही हैं उसको एड्रेस करना चाहिए और कोई भी जो आने वाली आशंकाएँ हैं, जो भी एप्रीहेंशन है, उनको दूर करना चाहिए। अब यहाँ पे जो ये नेक्स्ट आर्टिकल है इसके बारे में बात कर लेते हैं। ये बात कर रहा है कि इंडिया में लेंडिंग का क्या केस है, मींस इंडिया जो है उसमें बैंक्स जो हैं वो किस तरह से लैंड करते हैं। अभी यहाँ पे आर्टिकल की स्टार्टिंग होती है कि जो चाइना है, चाइना में जो रिचेस्ट पर्सन ऑफ चाइना है जैक मा, उनकी जो कंपनी थी एंट कंपनी, उसका जो आईपीओ लॉन्च हुआ था वो चाइना ने, चाइना की गवर्नमेंट ने, चाइनीज़ गवर्नमेंट ने उसको जो है वो स्टॉप कर दिया, जिससे जो जैक मा की कंपनी है वो अपनी वहाँ के जो स्टॉक मार्केट है हैंग सेंग और जो संघ संघाई है और जो हांगकांग का मार्केट है संघाई कंपोजिट और हैंग सेंग कंपोजिट दो चलते हैं वहाँ पे, तो उन उसमें अपने आप को जो है वो लिस्ट कराने वाली थी, लेकिन चाइनीज़ गवर्नमेंट ने इन वक्त पे 48 टाइम्स पहले ही आईपीओ की जो लॉन्चिंग होनी थी उस पर स्टॉप लगा दिया। अब यहाँ पे आईपीओ क्या होता है? आईपीओ होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। इसमें क्या होता है, जैसे लेट सपोज आपकी एक कंपनी है वो हंड्रेड रुपीज़ की कंपनी है एंड आप चाहते हो कि मार्केट से आप अच्छा कर रहे हो और आप चाहते हो कि और लोग आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करें, तो आपने टू हंड्रेड रुपीज़ के जो है वो शेयर लॉन्च किए। टू हंड्रेड रुपीज़ के ट्वेंटी जो शेयर हैं वो लेट सपोज थ्री हंड्रेड रुपीज़ के जो हैं वो शेयर आपने लॉन्च किए और हर एक शेयर की आपने वैल्यू रखी टेन रुपीज़। तो इस तरह से आपकी कंपनी के टोटल जो हैं वो फोर्टी शेयर हो गए हैं, because total capital फोर हंड्रेड रुपीज़ है तो आपके जो फोर्टी शेयर हो गए हैं उसमें से टेन शेयर आपके पास हैं और जो थर्टी शेयर जो ये थर्टी टेन टेन रुपीज़ के थर्टी शेयर अगर कोई परचेस करता है तो वो थर्टी शेयर अदर पर्सनस के पास होंगे। इस तरह से आपके पास जो है टोटल फोर हंड्रेड रुपीज़ आ गए हैं आपकी कंपनी में, जो आप उसको एक्सपेंड करने में यूज़ कर सकते हो। और साथ ही साथ जो कंपनी है उसकी मार्केट में लिस्टिंग हो गई, जिसकी वजह से उसका जो कैपिटलाइजेशन है वो आगे इंक्रीज़ होने वाला है। Because अगर लोगों को आपकी कंपनी में इंटरेस्ट रहेगा तो उसके जो शेयर हैं उसकी उसकी जो प्राइस है वो बढ़ेगी। Because अगर आपके शेयर की प्राइस बढ़ती है तो आपके शेयर की डिमांड बढ़ती है तो उसकी प्राइस भी ऑटोमेटिकली बढ़ेगी, क्योंकि लोगों को ये आभास होगा कि अगर आपकी कंपनी को प्रॉफिट होता है तो आप उनको अच्छा खासा डिविडेंड जो है वो प्रोवाइड करेंगे। इसी होप के साथ लोग आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे। तो ऐसा एक आईपीओ होता है। तो इस आईपीओ में जो जैक मा है उन्होंने लॉन्च किया और ये जो आईपीओ है वो थर्टी फाइव बिलियन डॉलर का था और इसके लॉन्च होने के 48 आवर्स पहले ही चाइना की गवर्नमेंट ने उस पर रोक लगा दी। और इस आईपीओ, जब आईपीओ लॉन्च होता है तो हर एक इंडिविजुअल को जो है वो कंपनी इन्वेस्टमेंट बैंकर जो भी होता है, जो इन्वेस्टमेंट बैंकर होता है जो आईपीओ को इनिशियली स्टार्ट करता है, जैसे कि कोई जेपी मॉर्गन हो सकता है, bank of bank of America हो सकता है, ये इन्वेस्टमेंट बैंकर है, ये पूरी फाइल वर्क और प्रोसीजर को कंप्लीट करते हैं और ये पूरा फाइल वर्क और प्रोसीजर कंप्लीट करते हैं, उसके बाद आईपीओ की लिस्टिंग होती है। तो ऐसी टोटल थ्री ट्रिलियन की उनके पास जो है एप्लीकेशन पहुँची आईपीओ के लिए, लेकिन आईपीओ का साइज़ सिर्फ थर्टी फाइव बिलियन था। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा लोगों के अंदर उनकी कंपनी में इन्वेस्ट करने का जो है वो इंटरेस्ट था। लेकिन थोड़े टाइम पहले ही यहाँ पे उन्होंने जब आईपीओ को रोक दिया तो यहाँ पे दिख रहा है कि कम्युनिस्ट जो रूल है वो फ्री मार्केट को होने नहीं दे रहा है। जो एंटरप्रेन्योरशिप है, because जो जैक मा है वो एक एंटरप्रेन्योर भी हैं, मतलब उन्होंने ज़ीरो से स्टार्ट किया है अपना सारा कुछ, तो इसकी वजह से वहाँ पे एक चैलेंज है और उस चैलेंज का वो चैलेंज जो है वो इंडिया में नहीं है, because India जो है वो एक तरह से फ्री मार्केट प्रोवाइड करता है। यहाँ पे राइटर ने कुछ आर्ग्यूमेंट रखे हैं अपने, कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो अपने रखे हैं कि इंडिया में कुछ ऐसी कंपनीज हैं जो अब जैसे चाइना की ही बात कर ली जाए तो चाइना ने ये आईपीओ इसलिए लॉन्च नहीं होने दिया because जो जैक मा है वो अपना जो कद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा रहे हैं, तो जो चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी है वो उस बात के को लेके आशंकित है कि आने वाले टाइम में उनको प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए उन्होंने इस आईपीओ की लिस्टिंग को जो है वो लिस्टिंग होने से पहले ही रोक दिया। अब यहाँ पे राइटर का कहना है कि इंडिया में कंडीशन थोड़ी दूसरी है। आखिर इंडिया में क्या कंडीशन चेंज है कि जो टाटा नेक्सन है वो इंडियन कार कंपनी है, डिस्पाइट उसमें इंपोर्ट, इंपोर्ट, इंपोर्टेड कंपोनेंट लगे हुए हैं। एच डी एफ सी एक इंडियन बैंक है, लेकिन उसमें जो शेयर होल्डिंग है वो फॉरेनर्स की है। देन सुजुकी जो है वो अपने जो भी कार है वो इंडिया में बनाती है, लेकिन आ, क्या वो एक इंडियन कंपनी है? बट सुजुकी सभी को पता है it is a Japanese company, but फिर भी वो आ, इंडिया के लिए तो, इंडियंस के लिए तो वो एक इंडियन कंपनी ही है। साथ में जो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला हैं, क्या वो एक, वो इंडियन है तो कंपनी भी इंडियन हुई। तो इस बात के ऊपर बात की जा रही है। ज़्यादातर जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है इंडिया के पास लेबर भी है और लैंड भी है, बट कैपिटल जो है वो इतना ज़्यादा नहीं है, बिकॉज़ जो फॉरेन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो उनके पास जो टेक्नोलॉजी भी है, प्रोसेस भी है, एक्सपीरियंस भी है, वो उसका यूज़ कर लेते हैं, बट इंडिया उस चीज़ को जो है वो यूज़ नहीं कर पा रहा है। इंडिया में जो फॉरेनर्स हैं उनके पास 25% जो इक्विटी है, मतलब हर एक कंपनी में टोटल मिला दिया जाए तो 25% इक्विटी है और 90% जो है वो प्राइवेट इक्विटी है, मतलब हर एक इंडिविजुअल की है। अब लास्ट टेन ईयर्स में इंडिया में जो है bank credit, credit to GDP ratio, means credit को आप ऊपर रखेंगे मतलब बैंक ने कितना लोन दिया, और जीडीपी को आप नीचे रखेंगे मतलब इंडिया की जीडीपी कितनी है। तो इंडिया का जो क्रेडिट टू जीडीपी रेशियो है वो 50% है। एक अच्छी कंपनी, एक अच्छी कंट्री के लिए ये लगभग 70% होना चाहिए। साथ में इंडिया में जो है वो बैड लोन 10 लाख करोड़ से ऊपर जा चुके हैं, मतलब जो बैंक हैं उन्होंने लेंडिंग तो की है, उधार दिया है, लेकिन वो वापस नहीं आया तो वो एक तरह से बैड लोन में चला गया। तो अब यहाँ पे इंडिया में जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है उनको फॉरेन इंस्टीट्यूशन वो लैंड नहीं करते हैं और वो स्मॉल एंटरप्राइज बोरोवर्स को तो बिल्कुल भी लैंड नहीं करते हैं। अब यहाँ पे बात की जा रही है कि 2007-8 में जो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था उसमें ग्लोबल लाइफ के साथ साथ जो लोकल लाइफ है उसके लिए भी जो है वो प्रॉब्लम हुई थी। अब यहाँ पे मेन जो आर्टिकल का चंक चंक है वो ये है कि अगर ट्रांसपेरेंसी रहेगी और लोगों को अपना जो काम है वो करने दिया जाएगा तो धीरे-धीरे वो डेवलप हो सकते हैं और एक बड़ा जो फाइनेंशियल हब है वो बन सकता है। ये इस आर्टिकल में जो बात की जा रही है। अब यहाँ पे राइटर के कुछ सजेशन हैं कि टॉप जो हंड्रेड बैंक हैं उसमें से जो है नाइनटीन चाइनीज़ बैंक हैं वर्ल्ड के, तो इंडिया के ऐसा, इंडिया का सिर्फ एक ही बैंक ऐसा क्यों है? तो इंडिया को ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लैंडिंग इंस्टीट्यूशंस बनाने चाहिए और उसके लिए जो है वो इम्पैक्ट सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट है वो नेशनलाइज बैंक एक होल्डिंग कंपनी बनानी चाहिए जो फाइनेंस मिनिस्ट्री की डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विस को रिप्लेस करे। तो एक इंडिपेंडेंट बोर्ड होना चाहिए और कम से कम 25 जो नए फुल बैंक हैं 10 साल के अंदर उनको जो है गवर्नमेंट को लाइसेंस प्रोवाइड करना चाहिए जिससे कि वो अपना काम कर सकें और साथ में जो है वो लोन ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड कर सकें और जिससे कि जो है वो ग्रोथ आए। यहाँ पे बात की जा रही है कि इंडिया में कितना ज़्यादा जो माहौल है वो कुछ इस तरह से है कि जैसे कि इन्फोसिस है, टीसीएस है, विप्रो है, इन्होंने कंपटीशन, एम्बिशन और परसिस्टेंस दिखाते हुए पूरे वर्ल्ड में अपना जो है वो अपनी जो ग्रोथ है वो उसको दिखाया है। तो ये बात इस आर्टिकल में की जा रही है। Thank you very.